नमस्कार दोस्तों, Education twenty four में आपका स्वागत है। दोस्तों आज का वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही खास होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको बीए सेकेंड ईयर के fourth semester में आपका जो सब्जेक्ट है इंग्लिश लिटरेचर यानी कि अंग्रेजी साहित्य है, उसके अंदर कौन कौन से क्वेश्चन आने वाले हैं, इस वीडियो के अंदर मैं आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में बताऊंगा। सो आप इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा ताकि आपको आने वाले क्वेश्चन के बारे में अच्छे से पता चल सके। और जो भी स्टूडेंट बीए सेकेंड ईयर के अंदर है जिनका fourth semester के एग्जाम होने वाला है या फिर fourth semester के एग्जाम चल रहा है, वो लोग कमेंट करके जरूर बताएं कि नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर उनको किस सब्जेक्ट के ऊपर चाहिए, ताकि आपके कमेंट के अनुसार मैं आपको क्वेश्चन पेपर दे सकूं। तो आइए देर न करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानते हैं, यानी कि सबसे पहले वेरी शॉर्ट क्वेश्चन के बारे में जानते हैं। तो यहाँ पे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर पहले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन दिया हुआ है, define and explain Browne technique of translation. Define and explain Browne technique of translation. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, what is adaptation technique of translation. What is adaptation technique of translation. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, what do you mean by compensation technique. What do you mean by compensation technique. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, what do you understand with translation technology tools. What do you understand with translation technology tools. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है, what is translation management. What is translation management. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, what did Bimla realise at the end of the story. What did Bimla realise at the end of the story. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, what are the major themes of this novel Pinjar. What are the major themes of this novel Pinjar. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, write a note on Kabir. Write a note on Kabir. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है, what are Kabir Das many literary works. What are Kabir Das many literary works. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, who was Mahasweta Devi. Who was Mahasweta Devi. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, Kanyadan meaning and the Hindi deities. Kanyadan meaning and the Hindi deities. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, comment upon Benares attitude to life. Comment upon Benares attitude to life. तो टोटल आपके बारह क्वेश्चन हो गए जो आपसे वेरी शॉर्ट क्वेश्चन के अंदर पूछे जाएंगे, यानी कि अति लघु उत्तरीय प्रश्नों के अंदर पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन के बारे में जानेंगे, यानी कि लघु उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहले प्रश्न की बात की जाए तो यहाँ पे आपका लघु उत्तरीय प्रश्नों में पहला प्रश्न दिया हुआ है, what is the modern aspects of translation. What is the modern aspects of translation. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, write a detail note on relationship between translation and culture. Write a detail note on relationship between translation and culture. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है, what is translation. What is translation. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है, write a note on S D L.
Write a note on S D L. अब अगली क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है what are machine translation types, what are machine translation types. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है what is terminology management software, what is terminology management software. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है what is translation technology and its objectives, what is translation technology and its objectives. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है who is Amulya, why his role is important in the novel, who is Amulya, why his role is important in the novel. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका नौवां क्वेश्चन दिया हुआ है describe the suffering of the women during the partition of India, describe the suffering of the women during the partition of India. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है what message is given by Kabir in the poem Eat Ghat Antar Bhag Bagish, what message is given by Kabir in the poem Eat Ghat Antar Bagh Bagish. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है write a short note on R N Tagore, write a short note on R N Tagore. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है write a note on tribal people as they are depicted in the Hunt, write a note on tribal people as they are depicted in the Hunt. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका तेरहवां क्वेश्चन दिया हुआ है what is the theme or idea behind the drama Aadhe Adhure by Mohan Rakesh, what is the theme or idea behind the drama Aadhe Adhure by Mohan Rakesh. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका चौदहवां क्वेश्चन दिया हुआ है why Jyoti blames her father for her unhappy marriage, why Jyoti blames her father for her unhappy marriage. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका पंद्रहवां क्वेश्चन दिया हुआ है what are the charges against Benare that make her accused, what are the charges against Benare that make her accused. तो टोटल आपके पंद्रह क्वेश्चन होंगे जो आपसे लघु उत्तरीय प्रश्न में पूछे जाएंगे। अब आगे हम लोग दीर्घ उत्तरीय प्रश्नों के बारे में जानेंगे, यानी कि लॉन्ग क्वेश्चन के बारे में जानेंगे। तो यहाँ पे लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर पहले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पे आपका पहला क्वेश्चन दिया हुआ है write a detail note on the importance of translation, write a detail note on the importance of translation. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका दूसरा क्वेश्चन दिया हुआ है write define note on software for translation, write define note on software for translation. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका तीसरा क्वेश्चन दिया हुआ है the character of Bimla in the home and the world, the character of Bimla in the home and the world. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका चौथा क्वेश्चन दिया हुआ है write the condition and status of women in India with the help of Pritam in Pinjar, write the condition and status of women in India with the help of Pritam in Pinjar. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका पांचवा क्वेश्चन दिया हुआ है give a critical appreciation of the poem Ashu summary, Give a critical appreciation of the poem Ashu Summary. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका छठा क्वेश्चन दिया हुआ है, what is the message of Kabir for society and people through his poem. What is the message of Kabir for society and the people through his poem. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका सातवां क्वेश्चन दिया हुआ है, discussion on the text the train has reached Amritsar. Discussion on the text the train has reached Amritsar. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका आठवां क्वेश्चन दिया हुआ है, give a brief character sketch of Mary. Give a brief character sketch of Mary. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका नवा क्वेश्चन दिया हुआ है, Mahasweta Devi's Kunti and the Nishadin a tale of Sahadev characters. Mahasweta Devi's Kunti and the Nishadin a tale of Sahadev characters. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका दसवां क्वेश्चन दिया हुआ है, discuss Aadhe Adhure as family drama. Discuss Aadhe Adhure as family drama. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका ग्यारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, write a note on the title of the play silence the court is in a session. Write a note on the title of the play silence the court is in a session. अब अगले क्वेश्चन की बात की जाए तो यहाँ पर आपका बारहवां क्वेश्चन दिया हुआ है, give a critical review of Kanyadaan. Give a critical review of Kanyadaan. तो ये टोटल आपके बारह क्वेश्चन हो गए जो आपसे लॉन्ग क्वेश्चन के अंदर पूछे जाएंगे। तो इस वीडियो के अंदर मैंने आपको अति लघु उत्तरीय प्रश्न, लघु उत्तरीय प्रश्न और दीर्घ उत्तरीय प्रश्न तीनों तरह के प्रश्नों के बारे में बता दिया। आप इन तीनों तरह के प्रश्नों को नोट कर लीजिए और किसी किताब से सीरीज से मिलाकर के याद कर लीजिए। तो दोस्तों आज इस वीडियो को मैं स्किप करता हूँ और मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक ऊपर चाहिए। Thank you दोस्तों।